चलिए दोस्तों नमस्कार, शुरू करते हैं decode IAS के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे social issues का ये सिलसिला। देखिए दोस्तों, ये सारे टॉपिक्स जो हैं ये हम लोगों ने February के महीने में ऑलरेडी एक ओवरव्यू ले लिया था। अब हम बात करेंगे इसकी डिटेल्ड एनालिसिस की। शुरू करते हैं special marriage act से। दोस्तों special marriage act, ये एक्ट जो है 1954 का एक्ट है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अब सवाल ये उठता है कि इस एक्ट को बनाने का मकसद क्या था। दोस्तों मकसद ये था कि सरकार चाहती थी कि इंटरकास्ट और इंटर रिलीजन, इंटर रिलीजन मैरिजेस हों, ठीक है। सरकार चाहती थी इंटरकास्ट और इंटर रिलीजियस मैरिजेस को प्रमोट करना। इससे क्या होता है? इससे हमारे देश की इंटेग्रिटी और यूनिटी, इसको बल मिलता है, ठीक है दोस्तों। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है, ये न्यूज में इसलिए है, इशू ये है कि एक पिटीशन फाइल किया गया है जिसमें लोग, खास करके वो लोग जो अपनी मैरिजेस को इन पर्टिकुलर एक्ट के अंदर रजिस्टर कराना चाहते हैं, वो लोगों ने एक पिटीशन फाइल किया है जिसमें वो चाहते हैं कि special marriage act के अंदर ये जो सेक्शन 6 और सेक्शन 7 है इसको रिपील कर देना, इसको क्वॉश कर देना, इसको डिलीट कर देना। क्यों? क्योंकि इन पर्टिकुलर दो सेक्शन में कुछ दिक्कतें हैं। वो क्या दिक्कत है, चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। As per the section 6 and section 7 of the SMA, यानी कि special marriage act, the authorities are mandated to invite, यहां पे आप चले आइए, to inviting objections from the public while applying for marriage registration under the Special Marriage Act. Authority के ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एक मैंडेट है कि वो इनविटेशंस जो हैं वो इशू करें पब्लिक से उनकी ऑब्जेक्शन को जानने के लिए, objection with respect to such marriages. यानी कि अगर कल को कोई कपल आता है और उन्हें शादी करनी होती है तो वे जब भी जाएंगे रजिस्टर कराने अपनी मैरिज को, तो जैसे ही वो इंफॉर्मेशन वो मैरिज रजिस्ट्रार को देंगे, मैरिज रजिस्टर की ये जिम्मेदारी है under section 6 and under section 7 कि वो पब्लिक से एक ऑब्जेक्शंस रेज करने का एक मौका दे, यानी कि पब्लिक को ऑब्जेक्शन रेज करने का मौका दे। अब बात यह आती है कि मैरिज जो है, मैरिज जो है दोस्तों, ये बहुत ही पर्सनल चीज है, एक पर्सनल चॉइस है, लेकिन इसके ऊपर सोसाइटल ऑब्लिगेशन अगर है तो उसको इनवाइट किया जा रहा है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि सरकार चाहती है कि the intention behind such sections is that the government wants to keep adequate safeguards to the interest of various parties who are involved. एक special marriage act में जिस तरह के लोग इन्वॉल्व होते हैं, चाहे उनके घर वाले हों, चाहे उनके रिश्तेदार हों या सोसाइटी का आस पड़ोस के लोग हों, अगर ऐसी शादी से पूरे सोसाइटी में दिक्कत पैदा हो सकती है, जो कि अनफॉर्चुनेटली नहीं होनी चाहिए, लेकिन अगर होती है तो सरकार की जिम्मेवारी है कि क्या हम एक पर्टिकुलर कपल की इच्छा को रखने के लिए, उनकी पर्सनल चॉइस को अहमियत दे, देने के लिए क्या हम सोसाइटी में एक, एक, एक टेंशन क्रिएट करना अफोर्ड कर सकते हैं। मान लीजिए एक ऐसा सिचुएशन है जहां पे एक ऐसा कपल है जिसमें एक लड़का जो है वो हिंदू है, लड़की जो है वो एक मुस्लिम है, और एक ऐसा गांव है जहां पे ये special marriage act के अंदर अगर ये लोग शादी करना चाहें तो हो सकता है उस गांव में धर्म के नाम पे काफी तनाव है और ऐसी शादियों से और ज्यादा धार्मिक जो है, धर्म को लेकर लड़ाइयां हो सकती हैं, एक रायट जैसा सिचुएशन हो सकता है।
इस सिचुएशन में अगर वो कपल जाते हैं अपने मैरिज रजिस्टर कराने के लिए रजिस्ट्री ऑफिस, तो ये उसकी जिम्मेवारी बन जाती है मैरिज रजिस्ट्रार की, तो ये इन्फॉर्मेशन जो है वो अपने उनके घर वालों को और सोसाइटी के सामने रखें और ये जाने कि सोसाइटी को क्या दिक्कतें हैं। उसके बाद अगर वो दिक्कतों को सॉल्व किया जा सकता है तो ये भी जिम्मेवारी है मैरिज रजिस्ट्रार की, तो उसको सॉल्व करें और फिर मैरिज की प्रोसीजर को कंटिन्यू करें। लेकिन अगर वो देखता है कि वो प्रॉब्लम जो ऑब्जेक्शंस पब्लिक रेज कर रही है वो सॉल्व नहीं किया जा सकता, तो मैरिज रजिस्टर को कॉल लेना पड़ेगा कि वो वैसी मैरिजेस को रजिस्टर नहीं कर, करेगा। This is the logic. अब यहां पे सरकार के सामने पिटीशन ये है कि लोग चाहते हैं, या खास करके वो कपल्स चाहते हैं कि ये जो पब्लिक के सामने उनकी ऑब्जेक्शन जानने के लिए जो आप नोटिस का जो सेक्शन 6 और सेक्शन 7 में मैंडेट है, इसको डिलीट कर दिया जाए। इसलिए क्योंकि जब भी ऐसी सिचुएशन आती है तो बहुत सारे लोग जो हैं छुप छुप के शादियां करते हैं, और अगर ये चीज पब्लिक के सामने आ जाती है तो पब्लिक जो है अपना ऑब्जेक्शन रेज करना जो चीज होती है एक सिविलाइज सोसाइटी में, वो हमारी स्थिति नहीं है अनफॉर्चुनेटली। हमारे यहाँ पे अपने ऑनर को बचाने के लिए, ऐसी शादियों को रुकवाने के लिए कई बार ऑनर किलिंग जैसी चीजें भी हम लोग देखते हैं। तो ये उन ऑनर किलर्स जो होते हैं, ऑनर किलिंग जो करते हैं, उनको ये प्रावधान मिल जाता है, उनको ये अपॉर्चुनिटी मिल जाती है कि ऐसी शादियों के बारे में उन्हें पता चले और वहां जाके वो ऐसी शादियों को डिस्करेज करें। ऐसी शादियों को, इंटरकास्ट और इंटर रिलीजियस मैरिजेस को डिस्करेज करना, ये हमारे देश की इंटीग्रिटी के लिए हानिकारक है। ठीक है, और ये भी हमें देखना पड़ेगा कि जो पब्लिकेशन होगी, ये पब्लिकेशन एक पब्लिक नोटिस के माध्यम से जो होगी, वहां से पब्लिक की ऑब्जेक्शन को लेने के लिए 30 दिन का समय दिया जाएगा। 30 दिन का। एक तरफ सरकार चाहती है कि special marriage act के थ्रू से इंटर रिलीजियस और इंटरकास्ट शादियां हों, और दूसरी तरफ इस तरीके की ऑब्जेक्शन को इनवाइट करना, वो भी 30 दिनों के लिए, वो उसी प्रथा को, उसी सिस्टम को डिस्करेज भी कर देता है। आगे बढ़ते हैं। special marriage act का पर्पस ये था, जैसा मैंने कहा पहले, it allows the solemnization of marriage without going through any religious custom, यानी कि ये एक सेक्युलर मैरिज की बात करता है, एक सेक्युलर मैरिज की बात करता है which is based on registration, which is based on registration. अब यहां पे क्या कहा जा रहा है, पीपल फ्रॉम डिफरेंट कास्ट और रिलीजन्स और different states can get married under special marriage act in which marriage is solemnized by way of registration. ठीक है, the prime purpose of the act was to address inter-religious marriages and to establish marriage as a secular institutions bereft of all the religious formalities which required registration alone. ये साफ हो गया है पूरी तरह से। यहां पे जो प्रोसीजर है, जो इलेबोरेट प्रोसीजर, उसके बारे में जान लेते हैं। One of the parties of the marriage, one of the parties of the marriage will have to give a notice to the intended marriage, जो शादी होने वाली है उसके बारे में इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी। किसको देनी पड़ेगी? टू the marriage registrar. कहां पे? जहां पे वो शख्स रहता है, यानी कि दो कपल्स में से जो कपल अप्रोच कर रहा है उस कपल को उस डिस्ट्रिक्ट में रहना पड़ेगा बिफोर अप्लाइंग टू दैट। ठीक है, दूसरा चीज, such notice is then entered in the marriage notice book, और फिर the marriage officer publishes a notice of the marriage at some conspicuous places, जहां पे लोग देख सकें। Notice of marriage published by the marriage officer includes details of the party's name, the date of birth, age, occupation, parents' name, details, address, etc., etc. यहां तक के मोबाइल फोन नंबर्स भी दिए जाते हैं।
ठीक है, यहां पे इतना बड़ा डिस्क्लोजर के बाद जिस तरीके की हमारी सोसाइटी है जिसका अभी तक उस हिसाब से डेमोक्रेटिक लिबरल डेवलपमेंट नहीं हुआ है, तो ये इतनी डिटेल्स ऑफ इंफॉर्मेशन जो है उस कपल को बना देती है वल्नरेबल, उस कपल को बना देती है vulnerable. That is the main area. और इसी चीज को जो कि सेक्शन 6 और सेक्शन 7 में लिखा गया है, इसको रद्द करने की बात करी जा रही है पिटिशन में, जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने मना कर दिया है। अब यहां पे तो नॉर्मली बात ये हो रही है कि अगर किसी को ऑब्जेक्शन रेज करना है with respect to the marriage तो वो रेज कर सकता है, उनके लिए उसके 30 दिन का मौका मिलेगा। Anybody can raise the objection to the marriage on various grounds provided under the act. If no objection is raised within 30 days, then the marriage is solemnized. इसका मतलब यह किसी को दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर if objections are raised, then the marriage officer has to inquire into such objections, after which he will decide, he will decide, यानी कि उसकी ये उसके डिसीजन पर निर्भर करेगा whether or not such marriages be solemnized. दिक्कत की बात क्या है, यहाँ पे क्रिटिसिज्म सुन लेते हैं। It makes vulnerable. पहली बात, जो भी फैमिलीज हैं जो शादी के खिलाफ हैं, बहुत सारे टैक्टिक्स का इस्तेमाल करते हैं जिस तरह से उनकी शादी ना हो सके। दूसरी, it's an intrusion to privacy, absolutely it's an intrusion to privacy. हमारे सिद्धांत के अनुसार, फंडामेंटल राइट के जो सिद्धांत है उसके अनुसार आर्टिकल 21 में यह हमारा अधिकार है, लेकिन इसके अंदर एक सोशल एस्पेक्ट घुस रहा है और वो उसको रेगुलेट कर रहा है। तीसरी बात, पुशेस द रिलीजियस कन्वर्जन। देखिए रिलीजियस कन्वर्जन को भी ये पुश करता है। छुप छुप के लोग करेंगे, रजिस्ट्री नहीं करेंगे, छुप के करेंगे तो सामने वाले इंसान को कन्वर्ट करके करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि special marriage act के थ्रू से तो अगर इस लोगों को पता चल जाएगा तो हो सकता है शादी ही ना हो। तो इससे बेहतर है कि लड़का हो या लड़की उसको अपने धर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं, which is very very derogatory. अगर किसी इंसान से आप प्रेम करते हैं, आप किसी इंसान से शादी करना चाहते हैं, तो उसके धर्म या उसके जात से आपको कुछ लेना देना नहीं होना चाहिए। लेकिन यहां पे जब हम देखते हैं कि special marriage act के अनुसार एक बर्डन क्रिएट हो जा रहा है ऑन the couples, तो वो चाहेंगे कि हम कन्वर्ट करा लेते हैं और फिर अपने धर्म में पर्सनल लॉ में शादी कराते हैं, चाहे वो हिंदू लॉ हो या मुस्लिम लॉ हो। तो इस तरीके की रोक टोक अंडर सेक्शन 6 एंड 7 एक्चुअली पुशेस और बूस्ट द रिलीजियस कन्वर्जन्स, वो भी अपने आप में एक नॉन सेक्युलर चीज है। I hope आपको ये डिटेल में समझ आ गया होगा।
समझ आ गया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाले वीडियोस के लिए बने रहें।